जर्म दोस्तों मैं नावनित सिंख स्वागत करता हूं आप सबी का रोजगार विद अंगित करता हूं साथ ही अंगित सर्क्राइब धनवार देना चाहता हूं कि मुझे इतने बड़ी प्रेट्फॉम पर मुझे आने का और सर्पगान किया। मैं पिसे 10 सालों से दिल्ली की मुखरजी नगर में टीचिंग कर रहा हूं और मुखरजी नगर की बड़ी संस्था हूं कियासे केरी केर्बस, कौर्णियर, दपोच में मैं टीचिंग कर चुका हूं। मैं एलाबाद इंवर्ष्टी से modern history में post graduate हूं। 2006, 2007, 2009, 2010 चारों का मैं UPSC का मेंज दे चुका हूं। इसके अलामा, UP, बिहार, MP, 36 गड़, जार खने, उत्रा खने के PCS का मैं मेंज दे चुका हूं। यह तो नहीं दूस्तों मेरी बात, अब बात करते हैं subject के, दूस्तों मैं आपको जोगर्थी पढ़ाँगा और मैं आपको विश्वास दिना चाहता हूं। चाहे आप किसी भी exam की त्यारी करते हूं। जोगर्थी subject आपकी selection में बाधाल नहीं बनेगी। मैं जोगर्थी के concept के साथ याद रखने के तरीकी साथ उसके tricks भी बताऊंगा। ताकि आप किसी भी fact को लंगे समय तक याद रख सकें और exam में उसका use रख सकें। दोस्तों fact ही ऐसी चीज है जो हमें जल्दी याद भी होती है और जल्दी बोल जाती है। तो जल्दी नहीं भूलें ऐसा कुछ उपाय करना होगा। और उसके लिए कुछ अंतरीके अपनाएंगे। ताकि चीजें आपको लंगे समय तक याद रखाएं। तो मैं political boundary of India यानि इंडियन जोग अथी के भारत की राज़तिक सीमा के साथ अपनी कच्छाएं सोगरूँगा। इसी के साथ कुछ पप्यू के साथ मैं अपकी बात को समात करता हूं। चलते रहें तो मंजिले मिलने जाएंगी। धुक गये तो मुष्किले बढ़ जाएंगी। चलो मिलकर बढ़ाते हैं कदम। जोस्तिले की अलो जाएंगी। मंजिले भी मिल जाएंगी। जैटू।